हे नमस्कार दोस्तों, आप सबका आज के क्लास में फिर से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं geography optional and you series. आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे एक आर्टिकल न्यूज़ से रिलेटेड टू इंडिया का रोल that India space के सेक्टर में किस कैसे कैसे काम कर रहा है, राइट। नाउ इस टाइप के एनालिसिस करके ना वैसे लोगों के जो क्वेश्चंस होते हैं ना that sir जी बताइए प्लीज that geography optional को हम लोग जो करंट अफेयर्स चल रहे हैं उनसे कैसे रिलेट कर सकते हैं, उसको मैं बताने वाला हूँ, राइट। और वैसे लोग ऑफकोर्स जो कि खुद से प्रिपरेशन कर रहे हैं, काफी ज्यादा मेहनत से कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही ज्यादा सहायता होने वाला है, राइट। सो प्लीज ये लास्ट तक जरूर देखिएगा, है ना। और अगर आपको अच्छा लगे तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दीजिएगा that sir continue रखिए, राइट। क्योंकि जब अगर आपका रिस्पॉन्स अगर पता चलेगा तब हमें पता चलेगा that whether to continue this series और not, alright. Anyways देखो, अगर आप अब मैं आपको ये पूरा आर्टिकल पढ़ने भी नहीं बोल रहा हूँ, राइट। हाँ, पूरा आर्टिकल तो लोग तो पढ़ेंगे ही, वो भी किस पर्सपेक्टिव में दैट हाँ, जिससे आप आराम से अपने you know GS के स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट। हाँ चलो वो चीज पढ़ो, बट कहीं ना कहीं आपको मैं बोलूंगा दैट हाँ वो पढ़ोगे, बट दिमाग के बैक ऑफ द माइंड कहीं ना कहीं आपको geography optional के टॉपिक्स भी दिमाग में रहना चाहिए, तभी आप इसे रिलेट कर पाओगे। वो कैसे रिलेट करोगे चलो देखता हूं, राइट। देखो आप सिर्फ पहला वाला टॉपिक पढ़ो, इंडिया का स्पेस प्रोग्राम के बारे में ही कुछ बात किया जा रहा है। मैं ये नहीं बोल रहा हूं दैट चलो इस इंडिया को स्पेस के सेक्टर में स्टार्टअप हब बनाना है, चलो कोई बात नहीं। अभी फॉर the time being आप याद रखिए इंडिया स्पेस से पूछ रहा है, राइट। मतलब सबसे पहले जो आपका दिमाग स्ट्राइक करना चाहिए वो क्या करना चाहिए दैट क्या part of geography optional syllabus में यहां हमारा मेंशन है। तो geography optional के पेपर टू इंडियन ज्योग्राफी में अगर देख लीजिएगा, fifth unit transport communication and trade में सबसे लास्ट वाला टॉपिक क्या है, इंडिया स्पेस प्रोग्राम, है ना, है ना। तो देखो अगर ये पूछा गया है तो क्या हमें इसको ऑप्शनल का एंगल नहीं देख सकता है? एब्सोल्युटली बिल्कुल दे सकता है, कोई हमें रोक नहीं सकता है, राइट। देखो अब इसमें भी जो है ना बहुत सारे ऐसे आप आर्टिकल्स में पॉइंट्स मिल जाएगा जहां पर आपको जीएस का पॉइंट भी मिल जाएगा, नो डाउट। जैसे आप बोल सकते हैं दैट हाँ कहीं ना कहीं हमें प्राइवेट सेक्टर या फिर स्टार्टअप्स को ज्यादा प्रमोट करना चाहिए स्पेस फील्ड में, क्योंकि अगर वो ज्यादा प्रमोट होंगे तो इसरो का जो प्रेशर है ना वो घटेगा। देखो ये सब जो पॉइंट हुआ ना ये जर्नलिस्टिक पॉइंट है, इन सब को आप ऑप्शनल में मत यूज कर देना। मैं इसलिए आपको स्ट्रेस डाल रहा हूं ना क्योंकि ऑप्शनल का जो क्वेश्चन लगता है ना एकदम देखने में लगता है दैट हाँ रे भाई ये तो एकदम जीएस वाला क्वेश्चन है, एकदम लुल्ला क्वेश्चन लगेगा आपको, है ना। बट आप भी अगर लुल्ला टाइप का आंसर लिख के आ गए ना तो फिर आपको <laughs> नंबर भी लुल्ला टाइप का मिलेगा, ठीक है। <laughs> तो मेक श्योर that इस टाइप के छोटे छोटे वाहियात पॉइंट्स मत लिख देना, वो सब पॉइंट्स अच्छे पॉइंट्स हैं नो डाउट, बट वो सब आपको जीएस में काम देंगे। यहां पे किस टाइप के पॉइंट्स आप लिखोगे बताओ? यहां पे देखो आप सिंपली आप देखो, क्योंकि ये अगेन जैसा कि हम लोग बोल सकते हैं दैट क्यों प्राइवेट प्लेयर का एंट्री, मतलब एक जस्ट आर्टिकल में दिया हुआ था इसलिए मैंने हेडिंग दे दिया है, राइट। और मैंने हेडिंग को अलग-अलग चीजों से मिला है ना। जब भी मैं स्पेस प्रोग्राम बोल रहा हूं इसका मतलब क्या आपको एक कमर्शियल एंगल मिल रहा है? कमर्शियल एंगल ऑफ कोर्स यार, ऑफ कोर्स हम लोग क्यों इस कोई भी देश इंडिया स्पेस अपना प्रोग्राम चलाता है, क्योंकि वो उससे पैसे कमा पाए, है ना। सभी कोई, कोई भी चीज अगर काम होता है उससे वो पैसे ही कमाता है, राइट। तो इसको हम लोग अगर एक इकोनॉमिक एंगल दे दे, राइट। और हमारा देखिएगा आप इंडस्ट्री भी एक टॉपिक है इंडिया ज्योग्राफी का, मानते हो। और इस यूनिट के सब टॉपिक देखना आप, सब टॉपिक क्या क्या है? सब टॉपिक है आ, कहा गया ये नहीं, industrial regionalisation, MNCs, special economic zone, tourism including eco tourism. तो हम लोग इस क्या टूरिज्म इंक्लूडिंग इसमें जो ये टूरिज्म वाला यूनिट है इसमें क्या हम लोग स्पेस टूरिज्म को फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स में इंक्लूड कर सकते हैं? Absolutely right. Special economic zone, industrial regionalisation, multinational liberalisation, क्या हम लोग इसको बोल सकते हैं दैट हाँ अगर और भी ज्यादा लिबरलाइजेशन को प्रमोट किया जाए और भी स्पेस रिलेटेड जो कानून है हमारे देश में अगर उसको सुधारा जाए तो कहीं ना कहीं इनोवेशंस को प्रमोशन मिलेगा, है ना? एब्सोल्युटली। आ, और आप इसको क्या आप growth pole centre, growth pole theory से देखो, वो भी ग्रोथ पोल, देखो ये अचानक से दिमाग में आया आप लोगों का, ठीक है। ग्रोथ पॉइंट, ग्रोथ सेंटर और ग्रोथ पोल, तीन चीज होता है ना जी, है ना। तो growth point, growth centre, growth pole, क्या हम ऐसा कर सकते हैं दैट कोई भी पर्टिकुलर रीजन में एक स्पेस इंडस्ट्रीज को as a growth point establish करे और धीरे-धीरे इसी के कारण जो है और भी ज्यादा स्पिल ओवर इफेक्ट हमें देखने को मिले, जिसके कारण इसके रिलेटेड और भी एंसिलरी इंडस्ट्रीज आपस में सेटअप हो आजू बाजू में, है ना। एंसिलरी इंडस्ट्रीज अगर सेटअप होगी तो कहीं ना कहीं ये रीजन एज अ हब बन जाएगा दैट हाँ अगर फ्यूचर में फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स में कोई भी स्पेस रिलेटेड इंडस्ट्री सेटअप हो तो वो इसी रीजन में होगा, राइट। और वही चीज तो हमारा जाके आपका बोडविले भाई साहब ने बोला था, है ना। तो क्योंकि उन्होंने यही बोला था दैट एक पर्टिकुलर रीजन का जो है ना वो डोमिनेंस होता है, राइट, क्योंकि एक इन्फ्लुएंस जोन होता है, है ना। उन्होंने ग्रोथ पोल थ्योरी को एक रीजनल पर्सपेक्टिव में पुट फोर्थ कर दिया था। देखो दो भाई साहब थे, एक तो पेरो, एक था बोडविले, राइट। पेरो भाई साहब ने कहीं ना कहीं ग्रोथ पोल थ्योरी के बारे में ही सिर्फ बोला था, ठीक है। बट बोडविले भाई साहब ने जो है ना उन्होंने ग्रोथ पोल, ग्रोथ सेंटर को एक रीजनल एस्पेक्ट दिया एक ग्रोथ पोल थ्योरी में पेरो भाई साहब ने बोला था दैट एक पर्टिकुलर जो बहुत बड़ा इंडस्ट्री या फिर ऐसा इंडस्ट्री जिसका काफी ज्यादा इंपैक्ट हो सकता है, उस इंडस्ट्री के कारण कोई भी रीजन डेवलप होता है। बट बॉडविले भाई साहब ने क्या बोला था, नहीं, एक रीजन का जो इन्फ्लुएंस होता है, एक इन्फ्लुएंस ऑफ जोन होता है, और उस इन्फ्लुएंस ऑफ जोन में अगर कोई भी आप अगर इंडस्ट्री सेटअप करते हो तो वो इंडस्ट्रीज और भी ज्यादा बढ़ेगा। देखो ये थोड़ा ज्यादा डीप में टर्म हो गया, मुझे पता है, बट अगेन आप लोगों को अगर ग्रोथ पोल ग्रोथ सेंटर का थ्योरी अच्छे से पता है तब आप आराम से इस चीज को रिलेट कर पा रहे हो। और अगर नहीं पता है और अगर आपको प्रॉपरली असिस्टेंस चाहिए दोस्तों, तो अगेन हमारे स्मार्ट रैंकर्स ऐप डाउनलोड कीजिए, वहां से तो आपको ऑनलाइन क्लासेस मिल ही जाएगी। फर्दर इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे हेल्पलाइन में भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, राइट। तो एनीवेज, क्या हम इस ग्रोथ पोल ग्रोथ सेंटर और ग्रोथ पॉइंट थ्योरी को इससे इंटीग्रेट कर सकते हैं? एब्सोल्युटली, हम यह बता सकते हैं दैट देखो अगर कभी भी अगर इंडिया ने प्राइवेट सेक्टर को और भी ज्यादा लिबरल यू नो थोड़ा खुले हाथ छोड़ दिया, राइट, तो कहीं ना कहीं वो लोग they can convert a particular region into you know growth sector, right, which is based on space related aspects, right. इससे क्या होगा, प्रमोशन होगा इंडस्ट्रियल रीजनलाइजेशन का। हम लोग एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स भी क्रिएट कर सकते हैं। अगेन स्पेशल इकोनॉमिक जोन के वेरियस एस्पेक्ट्स जो हम लोगों ने डिस्कस किया था उसको भी आप जोड़ सकते हो। तो दैट अगर स्पेशल इकोनॉमिक जोन क्या होता है, दैट ऐसा एक जोन जहां पर आ, एक मतलब वहां पर जो इकोनॉमिक क्या बोलते हैं सरकार के द्वारा जो बनाई जाती है ना रूल्स, तो वो थोड़ा लिबरल किया जाता है, जिससे क्या वहां पे इंडस्ट्रीज को प्रमोट किया जा सके, राइट। तो सरकार अगर स्पेसिफिक बना दे दैट चलो भाई एक, हम आप कोई कोई एक पर्टिकुलर रीजन में हम लोगों ने स्पेस हब बना दिया, राइट, तो वहां पे कहीं ना कहीं नए जो इंजीनियर्स होते हैं, भावी इंजीनियर्स, राइट, वो लोग वहां पर जाकर अपना प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, अपने स्पेस रिलेटेड इंडस्ट्रीज को भी सेटअप कर सकते हैं, सर्विसेज भी प्रोवाइड कर सकते हैं, राइट। तो देख लो कितना चीज को हम लोगों ने जोड़ दिया। हम लोगों ने इकोनॉमिक ज्योग्राफी को जोड़ा, राइट, इंडस्ट्री जो यूनिट है उसको डायरेक्ट जोड़ लिया, हम लोगों ने रीजनल ज्योग्राफी को भी इसके साथ जोड़ लिया, हम लोगों ने देखो टूरिज्म कहां कहां से हम लोगों ने पॉइंट जोड़ रहे हो, राइट। तो इस टाइप की चीजें आपके दिमाग में भी आनी चाहिए। यही क्यों पॉलिटिकल एस्पेक्ट, देखो ये भी तो एक यूनिट है ना इंडियन ज्योग्राफी का, राइट। वहां पे क्या एक है क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, राइट। अब आप बोलिएगा सर स्पेस से क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का क्या लेना देना, आप खुद सोचो, उड़ी अटैक, राइट, आ, उसके बाद जो भी हम लोगों ने घुसकर वहां पर मतलब पाकिस्तान में जो टेररिस्ट कैंप्स उड़ाए थे हमारे सेना ने, उनको डेटा कहां से मिला था दैट वहीं पर एक पर्टिकुलर, जैसे बोला जाता है जो न्यूज में आ रहा था, एक, एक कोई यू नो वहां का एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजीज को प्रमोट किया जाता था कोई मदरसा में और वहीं पर जाके बम गिराया गया, राइट। तो हमें पता कैसे चला? हमें स्पेस टेक्नोलॉजी के आधार पर ही तो पता चला, क्योंकि देखो जो भी इंसान रहेगा, हर एक इंसान के पास तो मोबाइल तो रहेगा। अब अगर वो मोबाइल लेकर है कोई एक पर्टिकुलर रीजन में, अगर आपको मोबाइल्स के बहुत ज्यादा एकदम यू नो 500 सिग्नल्स आ रहे हैं, है ना, तो ऑटोमेटिकली कहीं ना कहीं शक तो देखो ऐसे ऑब्जर्वेशन तो पहले से रहता है दैट हाँ सैटेलाइट के थ्रू that हाँ क्या क्या काम चल रहा है, है ना, वो सब तो रहता ही है। बट श्योरिटी के लिए जो है हम लोग कहीं ना कहीं स्पेस टेक्नोलॉजीज का भी इस्तेमाल करते हैं जिससे फ्यूचरिस्टिक क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को हम लोग रोक सके, राइट, और प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक अपन कैरी आउट कर सके to those countries who are who you know who are planning to harm us in future, right. बिल्कुल लिख सकते हैं, क्यों? क्योंकि यह क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म से इंक्लूडेड है। समझ रहे हो बात, है ना? तो देख रहे हो क्या क्या अलग अलग एस्पेक्ट दे रहे हो। अच्छा यही क्यों, आप और भी कुछ इकोनॉमिक एंगल जोड़ सकते हैं। चलो कुछ आप आपके साथ मिलकर सोचते हैं, चलो आप भी सोचो मैं भी सोचता हूँ, राइट। और आपके पास अगर कुछ इन पॉइंट से ज्यादा आना है ना, मेक श्योर आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दो, बहुत मजा आएगा। चलो ये काइंड ऑफ गेम खेलते हैं यार, सबको मिलकर खेलेंगे ना, मजा आएगा, है ना। तो देखो हम लोग क्या इसको लिमिट्स ऑफ ग्रोथ मॉडल से इंक्लूड कर सकते हैं, limits to growth model, absolutely. क्यों? क्योंकि लिमिट्स टू ग्रोथ मॉडल में क्या बोला गया है दैट समय के साथ जो है पॉपुलेशन बढ़ेगा, राइट, पॉपुलेशन बढ़ेगा, पॉल्यूशन बहुत ज्यादा बढ़ेगा, है ना, एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद पॉपुलेशन घटेगा जरूर, बट साथ ही साथ रिसोर्सेज भी घटेगा, है ना। अब रिसोर्सेज मतलब क्या, रिसोर्सेज इन जनरल बोला गया उसमें, रिसोर्सेज उसमें यह नहीं बोला गया दैट फूड रिसोर्सेज या फिर अलग टाइप ऑफ रिसोर्सेज। आप खुद सोचो ना, जापान एक कंट्री ले लो, जापान कितना छोटा है, वो क्या रिसोर्स रिच कंट्री है? एब्सोल्युटली नहीं। बट स्टिल जापान का पोजीशन अभी कहां है, कितना ज्यादा डेवलप्ड कंट्री है, राइट right? तो वही चीज ना, पैसे होने चाहिए। अगर हम हमारा सोचो स्पेस टेक्नोलॉजी इतना मस्त डेवलप हो गया दैट हर कंट्रीज हमारे पास आ रहे हैं, मतलब ऑफ कोर्स पाकिस्तान, चाइना, टर्की, इस टाइप के कंट्रीज छोड़ के, तो आप खुद सोचो कितने पैसे आएंगे इंडिया के पास, है ना। और उन पैसों से अल्टीमेटली हम अपने नेशनल ग्रोथ के ऊपर भी खर्चा कर सकते हैं, ऑफकोर्स साइंस ऑफ डेवलपमेंट के ऊपर भी खर्चा कर सकते हैं। इससे हमारा रिसोर्स रिच हम भी बनेंगे धीरे धीरे, राइट। रिसोर्स रिच बनेंगे तो वो जो मतलब अभी जिस पोजीशन में जापान है उस पोजीशन में हम लोग भी आ सकते हैं। ऑफकोर्स इस टाइप की चीजें सोचने की कोशिश करो। आपको सोचना पड़ेगा दैट कहीं ना कहीं इस टाइप की अगर चीजें बढ़ेगी तो नो डाउट हमारा इन्फ्लुएंस जो इंडियन ओशन के रीजन में है ना, इंडियन ओशनिक रीजन में, वो बढ़ेगा, हमारा सॉफ्ट पावर बढ़ेगा। अगर सॉफ्ट पावर बढ़ेगा तो क्या होगा, तो कहीं ना कहीं दुनिया की जो वर्ल्ड जियो पॉलिटिक्स की डायनेमिक्स है ना, वो चेंज होगी, राइट। मतलब अगर पूरा रिमलैंड थ्योरी आपने पढ़ा है, हार्टलैंड रिमलैंड थ्योरी, राइट, तो हार्टलैंड रिमलैंड थ्योरी में जो है ना, हार्टलैंड के आजू बाजू जो पूरा रिमलैंड लिया गया, ये पूरा यूरोप से लेकर चाइना जापान वो तक, ठीक है, उस पूरा को रिमलैंड पकड़ा गया है। आप, आप याद करो जो हम लोगों ने पढ़ाया हुआ है, ठीक है। अब वो रिमलैंड थ्योरी की बात नहीं चल रही है, यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं कौन सी, यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं बेसिकली इंडिया की, साउथ एशिया की। साउथ एशिया में जो रिमलैंड में भी जो है ना, साउथ एशिया बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एक प्लेयर हो जाएगा, नो डाउट। अभी चाइना उभर रहा है और इंडिया भी उभर रहा है, बट इंडिया का उभरने का जो रेट है ना वो बहुत हद तक बढ़ जाएगा।
समझ रहे हो बात? तो ये सब चीजें भी बिल्कुल लिख सकते हैं हम लोग, लिख सकते हैं दैट जैसे हम लोग हाँ ग्रोथ पोल ग्रोथ पॉइंट वाला जो थ्योरी बताया हम लोग बिल्कुल लिख सकते हैं, उसको भी इंक्लूड कीजिए। देख लो मजे मजे में हम लोगों ने कितना पॉइंट्स ले आया, ठीक है, इसलिए बता रहा हूँ, आपके पास भी दिमाग में कोई पॉइंट्स आ रहा है ना, नीचे कमेंट सेक्शन में प्लीज लिखिए, राइट। अच्छा और एक चीज बताता हूँ, क्या आप इसको जोड़ सकते हैं वेबर्स के इंडस्ट्रियल लोकेशन मॉडल में? एक काम करते हैं, देखो वेबर्स का इंडस्ट्रियल लोकेशन मॉडल बोला क्या है, उसमें बोला गया है दैट देखो रॉ मटेरियल जो एक होता है वेट लूजिंग इंडस्ट्री, राइट, एक होता है वेट गेनिंग इंडस्ट्री, ठीक है। अब वेट लूजिंग इंडस्ट्री मतलब जैसे आयरन स्टील इंडस्ट्री, राइट, यहां पे जहां पे रॉ मटेरियल है आयरन स्टील का, उसी के आजू बाजू इंडस्ट्रीज का सेटअप होगा, मार्केट के बाजू में नहीं, ठीक है। बट यहां पे क्या है, और ये किस लिए, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को मिनिमाइज करने के लिए, आपने पढ़ा हुआ है ना, मैं इन डेप्थ नहीं जा रहा हूं लेकिन, है ना, मैं जस्ट रिलेशन आपको बता रहा हूं कैसे आप रिलेट कर पाओगे, राइट। एनीवेज, uh, वैसे ही अगर हम वेबर्स के इंडस्ट्रियल लोकेशन मॉडल, अच्छा वेट गेनिंग इंडस्ट्रीज की अगर बात करें तो वेट गेनिंग इंडस्ट्रीज में क्या होता है, रॉ मटेरियल के बाजू में नहीं बल्कि मार्केट के बाजू में आपका जाके इंडस्ट्री सेटअप होता है, है ना। अब आप देखो, हम मैं हम स्पेस इंडस्ट्रीज के बारे में बात कर रहा हूं, राइट। अब आप खुद बोलो स्पेस इंडस्ट्री क्या गुड्स बेस्ड इंडस्ट्री है या सर्विसेज बेस्ड इंडस्ट्री है? पता है ये दोनों है, ये गुड्स भी है और सर्विसेज भी है। यूजुअली जो ये लगता है ना, ये गुड्स बेस्ड इंडस्ट्रीज में ज्यादातर ये एप्लीकेबल होता है, no doubt services related industries में भी एप्लीकेबल होता है। फॉर एग्जाम्पल देखो, गुड्स तो आपको पता है, जैसे iron steel, that is goods, right. वैसे ही एक वॉच है ना, रिस्ट वॉच, वो क्या है, वेट, वे, वो वेट गेनिंग इंडस्ट्री है, राइट। तो अगेन मैं वही चीज बोल रहा हूं दैट आ, ये जो सेटअप होता है ना, ये ज्यादातर गुड्स में एप्लीकेबल होता है, बट सर्विसेज इंडस्ट्रीज में भी एप्लीकेबल होता है। जैसे सोच लो ना, आज से दो तीन साल पहले आप अगर geography optional का कोचिंग करने जाने होता है तो आपको दिल्ली जाना होता था, है ना, वहां पे महंगे कोचिंग को ज्वाइन करना पड़ता था। बट क्या अभी आपको वो करना पड़ रहा है? नहीं। क्यों? क्योंकि सर्विसेज का जमाना है, इंटरनेट के थ्रू आप घर बैठे बैठे सिर्फ कुछ नहीं, आपको सिर्फ स्मार्ट रैंकर्स ऐप को डाउनलोड करना पड़ रहा है, राइट, और वहीं पर आपको online classes, answer writing series सब कुछ मिल जा रहा है। तो घर बैठे बैठे देख लो, तो इंटरनेट ने रिवोल्यूशनाइज कर दिया चीज को, राइट। तो आखिर अगेन वो इंटरनेट वाला सर्विसेज एस्पेक्ट जो है वो अलग लेवल का हो गया, बट यहां पर जो है हम लोग स्पेस रिलेटेड एस्पेक्ट कर रहे हैं। नो डाउट स्पेस में भी inter related internet related services provide की जाती है, है ना। जैसे अगर आप जैसे हम लोगों ने जो भी सर्जिकल स्ट्राइक्स कैरी आउट कर रहे हैं वो कहां से, दिल्ली में बैठकर सब कुछ किया जा रहा है, है ना। नो डाउट असिस्टेंस दिया जा रहा है जरूर स्पेस लैब्स का, नो डाउट, बट अल्टीमेटली दिल्ली में बैठकर सब कुछ किया जा रहा है, राइट। बट वहीं पर गुड्स, अब देखो स्पेस का एक तो वो एस्पेक्ट हो गया, बट एक गुड्स वाला भी एस्पेक्ट है। क्या है, अब अल्टीमेटली कैसे हमको ये सब चीजें मिल रहा है, सैटेलाइट तो बनाना पड़ रहा है ना जी, है ना? क्या हवा हवा में थोड़ा ना आ जाता है। सैटेलाइट को अल्टीमेटली हमको बनाना पड़ रहा है, उसको रॉकेट के थ्रू लॉन्च करना पड़ रहा है, राइट? उसके लिए अल्टीमेटली हमें लॉन्च पैड्स में जाना पड़ रहा है, राइट? तो समझ लो, तो ये भी जो है ना, ये भी जो है आपका वेट गेनिंग इंडस्ट्री हुआ, क्योंकि आपका जो सैटेलाइट बन रहा है ना, ऐसा नहीं दैट आप सैटेलाइट वहीं पर जहां पर आपका लॉन्च पैड है वो उसी के सामने आपको इंडस्ट्री सेटअप करना पड़ रहा है, नहीं नहीं, आप जो है ना उसका इंडस्ट्री आप यूएसए में भी सेटअप कर सकते हो अगर आप, क्योंकि देखो ये सब बहुत सेंसिटिव चीजें होती है, इसको बनाने में ही काफी ज्यादा टेंशन होता है, राइट? तो आप इसको यूएस टाइप के या कहीं पर भी, दुनिया का कहीं पर भी सेटअप कर सकते हो और वहां से ये सब चीजें आप कैरी आउट कर सकते हो, ठीक है। तो अगेन अगर गुड्स वाला एस्पेक्ट इसका लेंगे तो उतना ज्यादा एप्लीकेबल हाँ है जरूर, बट नॉट दैट मच, और स्पेस वाला तो खैर हमने बता ही दिया। बट अगेन मैं आपको इससे यही विजुअलाइज करवाना चाहता हूं दैट uh, मैंने जो इतना लंबा आपको सेशन खींचा है ना, दैट uh, ये ये बताना पड़ेगा आपको, ऐसा ऐसे बताना पड़ेगा, नहीं, आपको सिर्फ दिमाग में स्ट्राइक जस्ट विद इन पांच सेकंड, पांच सेकंड सिर्फ आपको इस टॉपिक के बारे में सोचना पड़ेगा, पांच सेकंड आपको क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के बारे में सोचना पड़ेगा, पांच सेकंड सिर्फ आपको लिमिट्स टू ग्रोथ मॉडल के बारे में सोचना पड़ेगा, heartland rimland theory, growth pole, growth centre, जो भी हम लोगों ने इससे रिलेट करने की कोशिश की वैसे सोचना पड़ेगा, राइट? और ऐसे सोचोगे तो no doubt guys, trust me, भले ही आपको अभी लगेगा दैट हाँ इनिशियल ग्रोथ में क्या बकवास चीज कर रहा हूँ, बोरिंग चीज कर रहा हूँ, बट एक बार जब आंसर राइटिंग लिखोगे ना तब इतना मजा आएगा ना भाई साहब, ट्रस्ट मी मजा आएगा। और मैं चाहता हूं आप ये मजा लो, है ना। और आपके भी अगर कोई भी आंसर राइटिंग है ना, for example you have not join anywhere, right, and you want to get your answers checked from us, आप नीचे जो गूगल फॉर्म का लिंक दिख रहा है ना दोस्तों, वहां पे आप अपने आंसर्स को लिख देना, राइट, या फिर अटैच करके हमें भेज देना, या फिर ये जो आ, आपको मिल रहा है ना व्हाट्सएप नंबर, इस व्हाट्सएप नंबर में ही ना आप अपने आंसर्स को चेक करवा लेना, ठीक है। हाँ, आप सैटरडेज और संडेज को भेजना, because those are the days जहाँ पे थोड़ी ज़्यादा टाइम भी मुझे भी मिल जाती है, and I will make sure that मैं आपका पर्सनल वो कॉपी चेक करके आपको पर्सनल रिव्यू दूँ, राइट। एनीवेज, इस टाइप के कुछ भी रोमांचक चीज़ अगर आप जानना चाहते हैं और फर्दर अगर geography optional क्लासेस को आप अटेंड करना चाहते हैं, if you feel like that आपका यू नो प्रिपरेशन लेवल उतना ज़्यादा नहीं है and you want to give a very serious attempt, तो आप दोस्तों हमारे English and as well as bilingual courses भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगेन नीचे स्मार्ट रैंकर्स आपका लिंक दिया हुआ है, डाउनलोड कीजिए और उसके थ्रू आप सब कुछ कोर्सेज का एक्सेस भी आपको घर बैठे मिल जाएगा। This was all about the discussion that we had for this very class. और प्लीज नीचे सेक्शन में जरूर लिखिएगा दैट ये geography optional and you series आपको अच्छा लग रहा है या नहीं, you and whether you want me to make more and more of, uh, upcoming lessons into it or not. Please write in the comment section. Thank you guys. Thank you very much.